Hello family, good morning and welcome back to my channel. Family, आशा करती हूँ आप लोग बहुत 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 अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। अभी सुबह का बजा है छः और आज का vlog देखिए मैं अभी से स्टार्ट कर रही हूँ। सबसे पहले तो देखिए सुबह सुबह आज का बाहर का मौसम कितना सुंदर सा हो रखा है। आज मैं सबसे पहले देखिए नहा ली हूँ, नाश्ता भी नहीं की हूँ अभी तक। ऐसा बहुत दिनों बाद हुआ है मेरे साथ, नहीं तो फिर मैं पहले नाश्ता कर लेती हूँ, दोपहर का खाना भी कभी कभार खा लेती हूँ, उसके बाद मैं नहाने जाती हूँ। मेरा स्किन बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव भी है और ऑयली भी है, पिंपल्स तो भर भर के आता है मेरा स्किन में, तो इसीलिए मैं कुछ भी प्रोडक्ट यूज़ नहीं कर पाती हूँ। तो इसीलिए मैं कुछ दिन पहले एलोवेरा जेल लाई थी, लेकिन यूज़ ही नहीं हो रहा था, तो मैं सोची क्यों ना आज से स्टार्ट करूँ और आप लोग के साथ में ये स्टार्ट करूँ, ताकि कुछ अच्छा रिजल्ट आए तो भी मैं आप लोग को बता पाऊँगी और कुछ बुरा रिजल्ट आए तो भी मैं आप लोग को दिखा पाऊँगी। तो चलिए सजना संवरना तो खूब सारा हो गया है, अभी पेट पूजा करने का तैयारी करते हैं। मैं आई थी किचन में नाश्ता बनाने के लिए, लेकिन देखी कल रात का बासी रोटी पड़ा हुआ है, तो इसीलिए थोड़ा सा आलू भुजिया कर लूँगी और साथ में चाय। ऐसे भी आज का नाश्ता हम और प्यासा ही करने वाले हैं, मम्मी नहीं करेंगे आज का नाश्ता, क्योंकि आज है हम लोग का bipodtarini puja और मम्मी का है उपवास। अभी शायद आप लोग को समझ आ रहा होगा फैमिली की पिंकी आज क्यों सुबह सुबह नहा ली थी। जी हाँ, एक बहुत बड़ा रीज़न यही था कि आज है पूजा, इसलिए मैं सुबह सुबह नहा ली। ये पूजा होता है पंडित जी का घर में, मतलब पंडित जी के घर में जाकर पूजा देना होता है। इस पूजा में मम्मी बस उपवास करते हैं, हम लोग नहीं करते हैं। दोपहर तक पूजा हो जाएगा, उसके बाद ही मम्मी खाना खाएंगे। और आज का दिन में चावल खाना नहीं होता है, बस पूरी सब्जी यही खाना होता है, मतलब वेज सब्जी जो भी होता है पूरी के साथ खाने के लिए। यहाँ पे देखिए मैं रोटी ली थी दो, लेकिन प्यासा देखिए फिर से एक रोटी दे दी है, क्योंकि आज तो हम और प्यासा ही नाश्ता करने वाले हैं, तो रोटी ज़्यादा ही था, मतलब तीनों जन के लिए ही था। अगर दोनों ज़्यादा करके नहीं खाएंगे तो फिर रोटी वेस्ट हो जाएगा, इसलिए मैं तीन रोटी ले ली। अब पता नहीं मैं खा पाऊंगी कि नहीं, अगर नहीं ख़त्म कर पाई तो फिर रामू और बुलबुली सब तो है ही घर में, वो लोग खा लेंगे। अभी जस्ट मैं नाश्ता ख़त्म की, शायद पाँच मिनट ही हुआ होगा, और देखिए इधर खाना आ गया है, मतलब रितम के पापा अभी अभी जस्ट खाना देकर गए हैं। हम लोग का जैसे आज bipodtarini puja है, ठीक वैसे ही उनका भी घर में आज पूजा है। और अभी तो घड़ी में नौ बजा है और वहाँ पे पूजा कंप्लीट हो गया है, तो इसीलिए देखिए काकीमा प्रसाद भिजवाए हैं। हालांकि मैं प्रसाद लास्ट में दिखा रही थी, पहले मैं खाना दिखा रही थी आप लोग को। तो यहाँ पे देखिए पूरी था, दो किस्म का सब्जी था और साथ में सूजी। अभी अभी तो जस्ट हम लोग नाश्ता किए, इसलिए अभी नहीं खा पाएंगे, तो चलिए रख देते हैं, बाद में खा लेंगे। मम्मी चले गए हैं पूजा करने पंडित जी के घर में। जैसे कि मैं बता रही थी आज का पूजा पंडित जी के घर में ही होता है, तो हम लोग का भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है अच्छा अच्छा खाना बना के मम्मी को खिलाना। तो आज का खाने में देखिए मैं बनाने वाली हूँ दो किस्म का सब्जी और साथ में पूड़ी, जिसमें बनने वाला है देखिए छोले का दाल और आलू कोहड़ा का सब्जी। तो चलिए पहले छोले का दाल बना लेते हैं। मैं जब भी ये छोटा वाला प्रेशर कुकर यूज़ करती हूँ तब भी मेरा पॉपट हो जाता है। देखिए पता नहीं क्यों ऐसा हो जाता है, मैं ठीक ठाक ही मतलब पानी देती हूँ फिर भी दाल कम रहता है ना, इसलिए बड़ा वाला प्रेशर कुकर यूज़ करने का मन नहीं करता है। लेकिन देखिए एक बार खोलकर अच्छे से चेक करके फिर से मैं थोड़ा सा पानी कम कर दी थी और अभी देखिए अच्छे से ये गल भी गया है। ये छोले का दाल फैमिली पूरी के साथ खाना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और ये दाल का रेसिपी मैं अपनी नौ मम्मी से सीखी हूँ, मतलब राना का जो माँ है उनसे ही सीखी हूँ। और इसमें छोटा छोटा करके नारियल काट के और थोड़ा सा काजू किशमिश देने से भी इसका टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा हो जाता है। लेकिन ये सब इंग्रेडिएंट्स तो अब घर में रहता नहीं है, इसको लाना पड़ता है, तो हम लोग के घर में नहीं था इसलिए मैं नहीं यूज़ की। तो चलिए फैमिली, जब तक ये सब्जी बन रहा है आप लोग को मैं पूजा के बारे में थोड़ा थोड़ा बता देती हूँ। ये bipodtarini puja एक्चुअली होता है आपका सुरक्षा के लिए। एक हिसाब से बोल सकते हो ये प्रोटेक्ट धागा है जो भगवान जी से हम लोग को मिलता है। माना जाता है ये धागा हम लोग का जीवन का हर एक समस्या को दूर करता है, इसीलिए इस पूजा का नाम है बिपोत्तारिणी। बंगाली में विपद मतलब होता है समस्या, तारिणी मतलब दूर करना, तो इसलिए है बिपोत्तारिणी मतलब समस्या को दूर करना। इस पूजा में एक धागा पहना जाता है जो रेड कलर का धागा होता है, जिसमें तेरह धागा होता है और तेरह गांठ होता है। अब गांठ को क्या बोलते हैं hindi में मुझे नहीं पता फैमिली। मैं जब धागा हाथ में बांधूंगी मैं आप लोग को दिखा दूंगी। और इधर मेरा टैलेंट देखिए, एक सब्जी तो ऑलरेडी बन गया है और इधर देखिए और एक सब्जी बन रहा है। और दूसरा साइड देखिए मैं पूरी बना रही हूँ। और पूरी के लिए प्यासा मैदा गूंद दी थी और प्यासा ही बेल दे रही है। मैं तो बस देखिए फ्राई कर रही हूँ। अब प्यासा को भी थोड़ा थोड़ा काम करना आ गया है। और ऐसे तो घर का सारा काम ही उसको आता है, बस खाना बनाना अभी तक नहीं आता है, तो थोड़ा थोड़ा वो सीख रही है। मेरी मम्मी सबको ही छोटी से ही काम करना सिखा देते हैं, चाहे वो खाना बनाना हो या फिर झाड़ू पोछा लगाना हो। मेरी दीदी भैया लोग को भी मम्मी छोटे से उम्र से ही थोड़ा थोड़ा करके सिखा दिए थे और इधर देखिए मुझे भी सिखा दिए हैं और अभी प्यासा को सिखा दे रहे हैं। मैं जब छोटी थी तब मैं करना नहीं चाहती थी और बहुत ज़्यादा मैं चिल्लाती थी मम्मी के ऊपर, लेकिन उसका वैल्यू अब मुझे समझ आ रहा है। मैं कितना भी अकेली क्यों ना हो जाऊँ, कहीं पे मैं क्यों ना रहूँ, लेकिन मैं जो भी काम सीख चुकी हूँ घर का, मैं अकेले सरवाइव कर सकूँगी। मैं अपना खाना बना के खुद खा सकूँगी। खाना बन गया है और मैं मम्मी को खाना निकाल के दे भी दी हूँ। हम लोग बाद में खाएंगे, मम्मी उपास किए थे इसलिए मम्मी को पहले दे दिए। हम लोग बंगालीज का जब भी कोई भी पूजा होता है मम्मी लोग हमेशा ही आलता पहनते हैं, तो मैं भी बहुत सालों बाद आज आलता पहन रही हूँ। इससे पहले शायद मैं अपना स्पेशल दिन में आलता पहनी थी, जिसका vlog मैं बना ही नहीं पाई हूँ। खैर छोड़िए, चलिए पूजा हो गया है तो मैं भी प्रसाद खा के हाथ में धागा बंधवा लेती हूँ मम्मी से। तो ये देखो फैमिली, ये है धागा, इसमें तेरह गांठ होता है। मम्मी उपास किए है इसलिए मम्मी का मैं तेरह गांठ है और हम लोग तो उपास नहीं किए थे, बस वेज खाना खाकर हम लोग धागा बांधे हैं, इसलिए हम लोग का धागा में ग्यारह है गांठ।
अभी घड़ी में बजा है लगभग साढ़े तीन और मुझे देखिए मैं खाना खाने बैठ चुकी हूँ। और आज का सारा खाना तो मैं ही बनाई, जैसे कि आप लोग ने देखे। तो आप लोग को क्या लगता है फैमिली मेरे खाने के बारे में मैं तो तारीफ ही करूँगी, है ना? जी नहीं फैमिली, बिल्कुल भी नहीं। जब मेरा खाना अच्छा बनता है जैसे मैं तारीफ़ करती हूँ, ठीक उसी तरह ही जब खाना अच्छा नहीं बनता है मैं अपना तारीफ़ नहीं करूँगी। मैं आप लोग को बोलूँगी क्या प्रॉब्लम हुआ है क्या नहीं, ताकि नेक्स्ट टाइम मैं इसका सुधार कर सकूँ। तो चलिए आज मैं बताती हूँ क्या गड़बड़ की हूँ। वैसे तो आलू और कोहड़ा का सब्जी पूरा परफेक्ट था, लेकिन दाल थोड़ा सा पतला हो गया था, आप लोग को देख के समझ आ रहा होगा। और ऊपर से थोड़ा सा नमक ज़्यादा भी हो गया था। मेरा खाना तो कम्प्लीट हो गया है और अभी देखिए मैं मेडिसिन ले रही हूँ। और इस पूजा का फैमिली और एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट नियम होता है, जो लोग उपवास करते हैं और तेरह धागा बांधते हैं ना, वो लोग को तेरह पूरी खाना होता है और एक ही आसन में बैठ के, मतलब एक ही बार बैठ के तेरह पूरी खाना होता है। जैसे कि मम्मी उपवास किए थे और मम्मी तेरह धागा बांधे, तो ये नियम मम्मी करेंगे, हम लोग नहीं, क्योंकि हम लोग तो खाना खा लिए थे और हम लोग तेरह धागा बांधे भी नहीं। अभी घड़ी में बजा है चार और बाहर का मौसम देखिए ठीक ठाक ही है, नहीं तो आज का मौसम बहुत ही अजीब था। सुबह से ही थोड़ा थोड़ा बारिश हो रहा था, फिर से धूप उग रहा था, फिर से बारिश हो रहा था, ऐसे ही चल रहा था। अभी देखिए मैं आ गई हूँ काकी माँ के घर, मतलब रितम के घर। उस दिन तो अंधेरा में ये वाला मैं अच्छे से दिखा ही नहीं पाई थी, तो आज दिखा रही हूँ फैमिली, देख लीजिए। ये बाहर का जो वॉल है उसमें ही बनाया जा रहा है और अभी से ही बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत सा दिख रहा है। और ये तो कंप्लीट हो जाने के बाद इसमें कलर भी चढ़ेगा, तब ये और भी ज़्यादा खूबसूरत दिखेगा। हम लोग का bipodtarini puja जैसे कि पंडित जी के घर में होता है, मम्मी पंडित जी के घर में जाकर ही पूजा करके आए थे, लेकिन काकी माँ का पूजा काकी माँ के घर में ही हुआ था। देखिए ये जो मंदिर है यहीं पे पूजा हुआ था, पंडित जी खुद आकर पूजा करके गए हैं। और बारिश हो रहा था जैसे कि मैं बता रही थी आप लोग को, तो इसलिए देखिए छाता रख के दिए हैं ताकि वो पूजा किया हुआ जगह ना भीगे। वहाँ से शाम को घर आकर मैं पापा के साथ चली गई थी बाजार करने और देखिए ढेर सारा सब्जी वगैरह खरीद के मैं लाई हूँ। आप लोग को जैसे कि मैं बता रही थी ये मेरी नानी सास आए हैं, तो इसलिए कल हम लोग खाने पे इनवाइट किए हैं पूरे फैमिली को, मतलब काकी माँ, काकू, नानी, दादी सब आएंगे, तो इसलिए अभी से बाजार करके रख दिए हैं। सुबह में उठ के बहुत ही मतलब जल्दी जल्दी में करना होता है ना, तो इसलिए लेट हो जाएगा इधर उधर करते करते। और देखिए अभी से ही हम लोग सब्जी वगैरह काट कर फ्रिज में रख देंगे। इधर देखिए प्यासा लहसुन वगैरह छुड़ा रही है और उधर पापा भी हेल्प कर दे रहे थे, मतलब जितना भी सब्जी वगैरह यहाँ पे कटा हुआ दिख रहा है ना, आधा मैं काटी थी और आधा पापा काट कर दिए थे। कल के लिए मैं खुद को दो चैलेंज की हूँ, एक तो पूरा खाना मैं ही बनाने वाली हूँ और सेकंड खाना बनाते बनाते लॉन्ग vlog भी मेरा शूट करना है। शॉर्ट तो मैं ऐसे ही मतलब थोड़ा थोड़ा क्लिप लेना होता है तो हो जाता है, लेकिन जब मेरा ज़्यादा काम हो जाता है ना मैं लॉन्ग vlog ले ही नहीं पाती हूँ। लेकिन मैं खुद को बोली हूँ कल लेना है मतलब लेना ही है।
सभी खाना बनाना ऑलमोस्ट आता है फैमिली, आप लोग तो मेरा ब्लॉग में देखती रहते हो, मैं बनाती रहती हूँ। लेकिन जब भी घर में मेहमान आते हैं ना, मैं बहुत ही ज़्यादा घबरा जाती हूँ और मेरे से होता ही नहीं है, मतलब वो अंदर से कॉन्फिडेंस आता ही नहीं है, लगता है मैं गलती कर दूंगी। तो इसीलिए हर बार मैं नौ मम्मी का हेल्प लेती हूँ। लेकिन आप लोग को तो पता ही होगा नौ मम्मी का तबीयत खराब है, लेकिन मेरी मझली दीदी आए थे, वो हेल्प कर देने वाले थे, लेकिन मैं ही खुद से हेल्प नहीं ली। लेकिन मुझे लगता है ये एक बहुत ही बड़ा इशू है, मतलब मुझे आता है खाना बनाना, फिर भी मैं घबरा जाती हूँ। ये प्रॉब्लम तो दूर करना चाहिए। हर बार अगर कोई मेरा हेल्प कर देगा तो मैं तो ये प्रॉब्लम से बाहर आ ही नहीं पाऊंगी। तो इसीलिए मैं खुद को चैलेंज की हूँ, कल जो भी होगा मुझे खुद को ही बनाना है। और आप लोग को शायद लग रहा होगा फैमिली मम्मी तो है घर में, मम्मी क्यों नहीं बनाएंगे। तो चलिए मैं बता देती हूँ। ऐसे भी मैं पहले आप लोग को बताई हूँ, मेरी मम्मी नॉन बंगाली है, मतलब आफ्टर मैरिज तो बंगाली हो गए हैं, लेकिन फिर भी पहले तो नॉन बंगाली थे, तो इसीलिए बंगाली खाना मम्मी को नहीं आता है बनाना। लेकिन पूरा हेल्प मम्मी कर देते हैं, जैसे कि चावल बनाना हो या फिर सब्जी वगैरह काट देना, मसाला पीस देना, सब कुछ मम्मी कर देते हैं। तो चलिए फैमिली, ये ब्लॉग बहुत ही ज़्यादा लॉन्ग भी हो गया है और इधर देखिए रात भी हो गया है, इसलिए मैं खाना खाने बैठ चुकी हूँ। और खाना तो कब से ही मैं खाती ही जा रही हूँ और आप लोग को लेक्चर सुनाती ही जा रही हूँ। तो चलिए आज का ब्लॉग यहीं पे रखते हैं और एंड करते हैं। ब्लॉग अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।